तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले सवाल को देखो अगर इस वाले क्वेश्चन को तुम देखोगे तो इसमें क्या कहा जा रहा है कि एक क्वायल है जिसका इंडक्टिव रियक्टेंस 31 है एंड है रिजिस्टेंस यहां से दिया हुआ है इस प्लेशट इन एक कंडेंसर आप कैपसीटर 25 यहां से इस प्लेश इन सेरीज बिस एक चंडेंसर मनलब कुल मिला के अगर इस कोश्चन को देखोगे तो यह क्वेशन जो है वह बैसिकली सीरीज लसी आर का सरकीट है तो यह रहा अपना इंड़क्टर और यह अपना रेजिस्टेन्स और यह रहा अपना यह अपना तो इंड़क्टर कैपई सीटर यह पूरह आपस में सीरी्ज में connected है अब यहां से inductive radian resistance यहां से 8 ohm है और यहां से यह 31 है 31 ohm और जो C है वो 25 ohm है यहां से दिगा हो connected in series to AC source अब यहां से VRMS जब कभी भी नहीं बताएगा तो मैं VRMS ही लूँगा तो VRMS यहां से the power factor of the circuit तो इस circuit का power factor देखो तो किसी भी circuit का जो power factor होता है power factor तो power factor का मतलब होता है cos pi की value cos pi मतलब r over z ठीक नहीं तो r यहां से दिया हुआ है r की value यहां पर अपना तो यह तो दिया हुआ that is r this is the l this is the x x c की value 25 है और यहां x l की value 31 ठीक नहीं तो r over z z आई हम सबको पता होगा कैसे निकालते है r square plus x l minus x c का whole square और under root this is the final conclusion तो अब इसमें power factor अब इसको solve कर लो तो power factor की value आ जाएगी यहां से यहां से इसको मैं इधर solve करता हूँ तो r r की value यहां रख को r अपना 8 और divide कर दूं यहां से 8 का square plus यहां से x l minus x c c का whole square तो x l कितना है 31 minus यहां से 25 का whole square under root तो यहां से 38 यहां से आ जाएगा और यहां से 8 64 और plus यहां से 31 31 यहां से 31 और minus यहां से करोगे 31 तो यहां जाएगा 6 का 36 36 अंडर root तो 100 आ जाएगा तो 8 अपन यहां से 100 अंडर root तो 100 मतलब 10 तो 8 अपन 10 मतलब यहां से 0.80 जीरो आ जाएगा जो की power factor unit less dimension less है मतलब D option अपना सही हो जाता है